Good morning SIDDHI HINDI online classes में आपका स्वागत है। इससे पहले हमने लिखित परीक्षा हेतु पत्र देखा था। आज हम साक्षात्कार हेतु उपस्थित रहने के लिए पत्र देख रहे हैं। साक्षात्कार का मतलब होता है इंटरव्यू। तो कंपनी व्यक्ति को इंटरव्यू के लिए बुला रही। कंपनी इंटरव्यू के लिए कब बुलाएगी? जब कंपनी ने पहले ऐड दी होगी, वह ऐड पर पढ़कर कई लोगों ने कंपनी के अंदर एप्लीकेशन दिए होंगे कि भाई हाँ हम पढ़ना चाहते हैं, हम आना चाहते हैं, आपकी नौकरी, आपके ऑफिस में हम काम करना चाहते हैं, अपनी इच्छा बताई होगी। तो कंपनी ने सबके कागज़ देखे होंगे, सबके डॉक्यूमेंट देखे होंगे। फिर कंपनी को जो जो व्यक्ति अच्छा लगा होगा उन सबको कंपनी क्या करेगी, पत्र भेजेगी कि आप आओ इंटरव्यू के लिए। तो ये तीसरा स्टेप है इंटरव्यू बुलाने के लिए। पहला स्टेप कंपनी विज्ञापन ऐड देती है। दूसरा स्टेप कंपनी के बाद दूसरा स्टेप होता है नौकरी करने वाले इच्छुक व्यक्ति, सामने वाला पक्ष, वो कंपनी को लेटर भेजते। अब कंपनी उनको बुला रही वो है। कंपनी का पता, तारीख आपको मालूम है कैसे लिखनी है। पाँच जुलाई के बाद कोमा लिखना है, जून नहीं लिखना है, जुलाई पूरे महीने का नाम हिंदी शब्दों में होना चाहिए। 2017 तारीख की लाइन में कुछ नहीं, फ़ोन नंबर और ईमेल आईडी है कंपनी का, पते के सामने आ रहा है। फिर एक लाइन छोड़कर तारीख, तारीख के सामने कुछ नहीं होना चाहिए, अगर लिखोगे तो आपके मार्क्स कट जाएँगे। अब ये जिस व्यक्ति को बुला रहे उस व्यक्ति का पता है राजू को, और पत्र तो साक्षात्कार हेतु उपस्थित रहने के लिए पत्र। अब कंपनी ने पाँच जुलाई को पत्र लिखा है तो उससे पहले कंपनी ने ऐड दी होगी और उस ऐड पढ़कर राजू ने कंपनी को पत्र लिखा होगा कि भाई मैं नौकरी करना चाहता हूँ और मेरा ये क्वालिफिकेशन है, मैं इतना पढ़ा लिखा और इतना मुझे अनुभव है। तो जुलाई से पहले तो आपको लेनी है जून की तारीख। आप क्या पत्र लिखोगे मन से सोचो। तो तीस जुलाई, तीस जून 2017 को हमारी कंपनी के अंदर अकाउंटेंट की नौकरी के विज्ञापन पढ़कर आपने हमें पत्र लिखा था और आपने अपनी इच्छा जाहिर की थी कि आप हमारी कंपनी में काम करना चाहते हो। आपके हमने कागजात और डॉक्यूमेंट देखे हैं, वो हमें अच्छे लगे, योग्य लगे हैं इस नौकरी के लिए, इसलिए आपको हमारी कंपनी में अब पाँच को पत्र लिखा है तो उसके बाद कितने दस जुलाई 2017 के दिन सोमवार को हमारे ऑफिस, मुख्य ऑफिस में इंटरव्यू के लिए उपस्थित रहना है, इसलिए आपको ये पत्र लिखा गया। फिर वहाँ पर वापस आपको दूसरे पैराग्राफ में हमारी मुख्य ऑफिस <clears throat> ऑफिस पर दोपहर को दो बजे दो से चार इंटरव्यू का समय रहेगा, वहाँ पर आपको उपस्थित रहना है। अपने ओरिजिनल सभी प्रमाण पत्र, सभी कागज़ और अपनी नौकरी का जो एक्सपीरियंस है उसका कागज़ भी लेके आना है साथ में, और नो ऑब्जेक्शन प्रमाण पत्रक भी, दूसरी कंपनी में आप पहले काम करते हैं वहाँ से नो ऑब्जेक्शन प्रमाण पत्रक भी लेके आना है और उपस्थित रहना है। यहाँ पर आपको अकाउंटेंट की नौक जॉब के लिए आप इंटरव्यू के लिए आने वाले हो तो उसके संबंधित प्रश्न पूछे जाएँगे।
आप इस तरह से, और आपका विश्वसनीयता, आपका विश्वसनीय सॉरी सिग्नेचर करनी है, फिर उस व्यक्ति ने अपना नाम लिखा और वो कंपनी की तरफ से पत्र लिख रहा है, इसलिए अपना होद्दा भी दर्शाया है और कंपनी का नाम। इंटरव्यू के साथ आने वा, आने जाने का कोई खर्च कंपनी देगी या नहीं देगी वो भी यहाँ पर दर्शा दिया। अब पूरा पत्र जो मैंने बता वो हमने मन से बनाया है। <coughs> यहाँ पर आपको खुद आपका किताब का पत्र देखते हैं। आपकी 25 जून 2017 को सहायक अधिकारी हेतु आवेदन के संदर्भ में बताना चाहते हैं कि योग्यता और अनुभव हमारी आवश्यकता के अनुरूप है। तो यहाँ पर क्या कहा है कि आपने हमें आवेदन दिया था, उससे हमने देखा कि आप योग्य और अनुभव हमारी जो इच्छा है, हमें जैसा व्यक्ति चाहे वैसा आपका है, इसलिए आप साक्षात्कार हेतु चयन किए गए हो। 20 जुलाई 2017 को गुरुवार के दिन दोपहर डेढ़ बजे हमारी मुख्य ऑफिस में आपको आना है। साक्षात्कार के समय आप शैक्षणिक योग्यता, अंक प्रमाण पत्र, अनुभव प्रमाण पत्र की पूर्व न, मूल नकल यानी ओरिजिनल कॉपी साथ में लेके आना है। नौकरी करने वाले व्यक्ति को अपनी संस्था का नो ऑब्जेक्शन प्रमाण पत्र भी एनओसी भी लाना बहुत ज़रूरी है। और फिर इस तरह से तो ये आप मन से बना सकते हो, ठीक है। तो ये रहा साक्षात्कार का पत्र, बहुत सरल है, इसलिए मैं इसमें डीप में आगे नहीं जा रही हूँ। हम आगे बढ़ रहे हैं। नियुक्ति का अर्थ, नियुक्ति किसे कहते हैं? भर्ती <clears throat> के विज्ञापन के संदर्भ में योग्यता वाले उम्मीदवार की प्राप्ति के पश्चात योग्य योग्यता उम्मीदवारों का चयन किया जाता है। विविध संस्था, पीढ़ियाँ, इकाइयों में चयन की प्रक्रिया अलग-अलग होती है। चयन का आधार संस्था के आकार, कार्यक्षेत्र, कर्मचारियों के प्रकार पर आधारित है। यानी कि भर्ती, तो भर्ती हमने ये देख लिया। भर्ती और विज्ञापन के बाद योग्य उम्मीदवार का पसंद किया जाता है, पसंद कर किया जाता है। अब हर एक संस्था पीढ़ियों में पसंद की प्रक्रिया अलग, कोई लिखित परीक्षा लेती है, कोई मुँह जुबानी मौखिक परीक्षा लेते हैं और कोई सिर्फ डॉक्यूमेंट देखकर उनको पसंद कर लेते हैं एक्सपीरियंस के आधार पर। तो चयन का आधार कंपनी का कार्य क्षेत्र है, उसके कर्मचारियों के ऊपर आधारित है, कंपनी की अपने अपने संचालक के ऊपर आधारित है। कर्मचारी को नौकरी हेतु चयन करके पश्चात उन्हें जिस कार्य में हेतु चयन किया गया हो उसके अनुसार उनको पद और पर नियुक्त किया जाता है। इस प्रक्रिया में सफल उम्मीदवार को नियुक्ति पत्र दिया जाता है। तो नियुक्ति का मतलब क्या हुआ कि योग्यता, योग्यता और अनुभवी योग्य, योग्य योग्यता वाले उम्मीदवारों को उनकी उनके पद के अनुसार, उनके पद के अनुसार, उनके कार्य के अनुसार उनका चयन किया जाए, उससे नियुक्ति कहते हैं। उनकी योग्यता के अनुसार योग्यता वाले उम्मीदवारों को उनके पद और कार्य के अनुसार उनकी नियुक्ति की जाए, ऐसे नियुक्ति के उनको पत्र भेजा जाता है, उसे नियुक्ति कहते हैं।
तो नियुक्ति का मतलब ये है कि उम्मीद, योग्यता वाले उम्मीदवारों को उनके कार्य के अनुसार, उनके पद के अनुसार उनका चयन किया जाए, तब उनकी नियुक्ति की जाती, ऐसा कहलाता है। तो इंटरव्यू के बाद ही नियुक्ति होगी ना। इंटरव्यू लिया फिर उनको बोलेंगे कि हाँ आपका इंटरव्यू बहुत अच्छा रहा, हमें आप, आपने जो भी उत्तर दिए वो हमें बहुत अच्छे लगे हैं, अब हम आपकी नियुक्ति करते हैं और हम आपको अपनी नौकरी पर रखते हैं। यहाँ पर भी नियुक्ति होगी ना कि हाँ आपके परीक्षा में 200 अंक की परीक्षा थी, उसमें 180 मार्क्स प्राप्त किए, सबसे ज़्यादा मार्क्स आपके आए हुए हैं, तो आप इस नौकरी के लिए एकदम योग्य कहला रहे, इसलिए आपकी योग्यता के अनुसार हमने आपको नौकरी पे पद रखा हुआ है, आप पहली तारीख से नौकरी ज्वाइन कर सकते हो और ये पगार रहेगा और ये ये टाइमिंग रहेगा और ये सब बता दिया जाता है, उसे कहते हैं नियुक्ति। यानी कि भर्ती के बाद ही होती है नियुक्ति, बराबर। तो ये रहा नियुक्ति के लिए। नियुक्ति में समाविष्ट कौन सी बातें होती है? नियुक्ति का पत्र का प्रारंभ अभिनंदन देने, अभिनंदन ही होगा ना, क्योंकि उन्होंने परीक्षा में अच्छे मार्क्स आए तो आपको कॉन्ग्रेचुलेशन, या तो इंटरव्यू में आप पास हो गए हो, साक्षात्कार में बहुत अच्छे आपने उत्तर दिए वो, तो अभिनंदन से शुरुआत करनी है। नियुक्ति किस पद पर की गई उसका उल्लेख है ना, कौन से पद पर उनको पसंद किया गया है। नियुक्ति की परिभाषा में यह है ना, योग्यता वाले उम्मीदवारों को यो उनके कार्य के अनुसार योग्य पद पर नियुक्त करना, योग्य पद यानी उनको अकाउंटेंट है, क्लर्क है, सुपरवाइजर है, टीचर है, कौन सी पोस्ट पर उनको नियुक्त किया गया है, मैनेजर है, सेक्रेटरी है, उसका उल्लेख करना चाहिए पत्र के अंदर। नियुक्ति का पत्र जो लिखेंगे ना उसमें नियुक्ति में आजमाइश स्थायी या अस्थायी स्तर पर की गई उसकी भी जानकारी देनी चाहिए। जब भी कोई भी व्यक्ति नौकरी पर लगता है तो नया नया छः महीने एक वर्ष के लिए उनको परमानेंट नहीं किया जाता है, आजमाइश के तौर पर रखा जाता है। उनका कार्य अच्छा लगता है तो छः महीने एक वर्ष के बाद उनको स्थायी बनाया जाता है। तो उनको स्थायी ही नौकरी दी है या अस्थायी या कुछ समय के लिए उनको काम पर रखा है, उसकी जानकारी उनको देनी चाहिए। यदि नियुक्ति आजमाइश स्तर पर हो तो आजमाइश समय कितना है, वो मैंने बता दिया ना, छः महीने एक वर्ष। अगर उनको आजमाइश स्तर पर रखा गया है तो उनको कितने समय के लिए ट्रायल करके देखेंगे, एक महीना काम करेंगे, उनका काम अच्छा लगा तो रखेंगे, तो वो समय कितना, एक महीना है छः महीना, वो पहले बता देना चाहिए कि समय कितना रहेगा, पत्र के अंदर लिख देना चाहिए। नियुक्ति पद में मिलने वाला वेतन भत्ता, वेतन वृद्धि की सूचना भी देनी चाहिए। मैंने थोड़ी देर पहले अभी आपको पत्र यहाँ पर समझाया था कि आपको नौकरी पर रखा गया, ये आपका पगार है और ये टाइमिंग है। तो नियुक्ति का जो पत्र होता है उसमें वेतन के बारे में संपूर्ण जानकारी देनी चाहिए कि भाई आपका वेतन इतना रहेगा, इतने समय के बाद, एक वर्ष के बाद दस परसेंट या बीस परसेंट जो भी पगार कंपनी की जो नीति होती है उस पर वहाँ वृद्धि होगी, वो सूचना देनी चाहिए कि कंपनी में हर साल पाँच सौ रुपये बढ़ते तो इस साल छः हज़ार है तो अगले साल आपके साढ़े छः हज़ार होंगे, या तो दस परसेंट वृद्धि होती है, जो भी कंपनी का नियम है वो बता देना चाहिए कि इस तरह से वृद्धि होगी।
उम्मीदवारों को स्वीकृत स्वीकृत पत्र भेजने को कहा जाता है अथवा नौकरी पर कितने दिन बाद उपस्थित होने वाले इसकी जानकारी दी जाए। उनको ये बता देना चाहिए कि आप कब तक उपस्थित रहोगे, इसकी हमें जानकारी दीजिए। ये पत्र के अंदर खास लिखना चाहिए। नियुक्ति के पत्र के अंत में शुभकामना भी देनी चाहिए। आपको बहुत बहुत शुभकामना। ऐसी नियुक्ति के पत्र, जो भी नियुक्ति पत्र है ना, इसमें लिखने में ये बातें हमें ध्यान रखनी है, बराबर है। और बाद में शुभकामना भी देनी। तो नियुक्ति के पत्र है वो हम देखेंगे कल, ठीक है।